नमस्ते दोस्तों, कैसे हैं आप सब? आज मैं आपके लिए एक गुजराती थाली लेके आई हूँ। तो मैंने छोटे छोटे से वीडियो बनाए हैं हर चीज़ के। इसमें मुख्य जो मुझे आपको दिखाना था आज, वो कढ़ी चावल और लचका दाल। लचका दाल और कढ़ी चावल गुजरात में, गुजरात के एक मुख्य खान पान में शामिल होते हैं। तो उसके लिए जो हमें तैयारी करनी है, यह अरहर की दाल है। अरहर की दाल को मैंने एक घंटे के लिए पानी में भिगो दिया था और भिगोने की वजह से काफ़ी सॉफ्ट हो गई है, नरम हो गई है। तो इसे हमें उबालना है। इसी को हम लचका दाल बनाएंगे। तो हमें कोशिश करनी है कि कम से कम पानी में हमें दाल उबाल लेनी है, बहुत ज़्यादा पानी इसमें नहीं डालना है। और गर्म पानी में दाल डालने के बाद में मैंने हल्दी डाली है, नमक डाला है, थोड़ा सा घी डाला है और इसकी दो से तीन विसल हमें ले लेनी है। इसे बहुत ज़्यादा मैंने पकाया नहीं है। अगर आपको एकदम गली हुई दाल पसंद है तो आप इसको थोड़ा ज़्यादा पका सकते हैं। और यहाँ मेरे थोड़ा पानी भी ज़्यादा हो गया है, आपको कोशिश करनी है कम पानी में दाल को उबाल लेना है। इस दाल को मैंने अब एक बर्तन में निकाल लिया है। इसके अंदर हमें कुछ भी सामग्री नहीं मिलानी है, केवल हम इसके ऊपर तड़का लगाएंगे। तो तड़के के लिए आप घी या तेल कोई भी जो आपको पसंद है आप ले सकते हैं। उसके अंदर डालना है हमें जीरा, साथ में डालनी है सूखी हुई लाल मिर्च और हम डालेंगे थोड़ा सा कड़ी पत्ता और हींग। और उसके बाद में हमें इस बघार को, इस छोंक को लचका दाल जो हमने बनाई है उसके ऊपर मिला लेना है। साथ में हम डालेंगे थोड़ा सा हरा धनिया और ढक्कन लगा के इसे एक तरफ रख लेते हैं। अब हम आगे जो है वो कढ़ी बना लेते हैं। तो कढ़ी बनाने के लिए मैंने यहाँ पे दही लिया है। दही एकदम से फीका भी नहीं लेना है, बहुत ज़्यादा खट्टा भी नहीं लेना है। और अब इसके अंदर मैं डाल रही हूँ एक चम्मच बेसन और बेसन को और दही को हमें अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है, उसकी गांठें न रहे इस तरह से हमें इसे स्मूथ कर लेना है। और उसके बाद में हम इसके अंदर जितनी ज़रूरत हो उस हिसाब से पानी मिलाना है। गाढ़ा पतला जैसा आपको करना हो आप इसे कर सकते हैं। इसके अंदर हम डालेंगे थोड़े से मसाले। तो मसाले के अंदर आ, मसाले के अंदर वैसे तो गुजरात में हरी मिर्ची और अदरक पड़ती है, लेकिन मैं इतनी हरी मिर्ची इसमें नहीं डालूँगी। तो मैं यहाँ पे लाल मिर्च, हल्दी और नमक ये तीन ही चीज़ें मिला रही हूँ और इन सबको मैं अच्छी तरह से मिक्स कर रही हूँ। और अब हम दाल को कढ़ी को छोंक लगाएंगे, पकाएंगे। तो घी रखा है मैंने कढ़ाई के अंदर और उसके अंदर हम डालेंगे थोड़ा सा जीरा और थोड़ी सी हींग और साथ में हम डालेंगे थोड़े से कड़ी पत्ते। और उसके बाद में हमें जो हमने कढ़ी का घोल तैयार किया है, कढ़ी का घोल इस छोंक के अंदर मिला लेना है। तो इसे हम मिक्स कर लेते हैं और उसके बाद में इसे लगातार चलाते हुए हमें पकाना है। जब तक इसमें उबाल नहीं आता तब तक हम इसे लगातार चलाएंगे। ऐसा करने से दही फटता नहीं है। उबाल आ गया है और उबाल आने के बाद में हमें चार से पाँच मिनट कढ़ी को और बनाना, बनाते रहना है कम आंच के ऊपर। उसी से कढ़ी का स्वाद अच्छा बैठता है।
तो अब हमारी कढ़ी बनके हो गई है रेडी। तो इसके अंदर हम डाल देते हैं थोड़ा सा हरा धनिया और आप चाहे तो यहाँ पुदीने के पत्ते भी मिला सकते हैं। गैस बंद करते हैं और इसे भी एक बर्तन में निकाल लेते हैं। अब हम बना रहे हैं सब्ज़ी। तो कढ़ाई में मैंने तेल लिया है। तेल के अंदर डाला है जीरा और हींग और उसके बाद में हम इसके अंदर मिलाएँगे लौकी। तो आज मैं लौकी की सब्ज़ी बना रही हूँ। आपको आलू की सब्ज़ी बनानी हो, गोभी की बनानी हो, आपको जो अच्छी लगे थाली में परोसने के लिए वो आप बना सकते हैं। ये एक तरह की सात्विक थाली तैयार हो रही है। यानी आप भगवान को भोग लगाने के लिए भी जो है वो बिना लहसुन प्याज का खाना इस तरह से बना सकते हैं। अब लौकी के अंदर हमने हल्दी और नमक डाल दिया है। अच्छी तरह से इसे हम मिक्स करेंगे और चार से पाँच मिनट के लिए कम आंच के ऊपर इसे हमें पकने देना है। चार पाँच मिनट के बाद में लौकी ने पानी छोड़ दिया है तो तेल बहुत सारा मुझे दिखाई दे रहा है। तो तेल कम करने के लिए मैं इसमें ब्रेड के टुकड़े मिला रही हूँ। तो ब्रेड के टुकड़े जो है वो तेल को अच्छे से सोख लेंगे। तो मैं थोड़ा सा इसमें मिक्स कर लेती हूँ ताकि थोड़ा तेल कम हो जाए। ध्यान नहीं रहा और लौकी एकदम सिकुड़ गई तो वो तेल बहुत ज़्यादा दिखने लग गया है। तो मैं थोड़ा सा इस तरह से इसको निकाल दूँगी। तो इस तरह से तेल जो है वो सब्ज़ी में कम हो जाता है। अब इसके अंदर मैंने डाले हैं टमाटर और उसको साथ में डालेंगे हम मसाले। तो इसमें हम लाल मिर्च पाउडर और धनिया पाउडर भी मिला लेंगे और अच्छी तरह से मिक्स करेंगे और तीन से चार मिनट हम इसे और पका लेंगे और हमारी सब्ज़ी बनके तैयार हो जाएगी। तो यहाँ पे भी हम थोड़ा सा हरा धनिया मिला लेते हैं और सब्ज़ी को एक बर्तन में निकाल लेते हैं। तो हमने तीन आइटम अभी तक बना लिए हैं। एक प्रॉपर थाली में तैयार कर रही हूँ। आप ये पूरा वीडियो देख के एक थाली तैयार कर सकते हैं। अब हम बनाएंगे चावल। तो चावल के लिए मैंने एक हांडी रखी है, उसमें घी डाला है और दो लौंग डाले हैं। लौंग डालने से चावल में बहुत अच्छी खुशबू आती है तो आप इस तरह से बना के देख सकते हैं। अब जितने मुझे चावल बनाने हैं उसे डबल में पानी मिला रही हूँ। अगर मैंने दो कटोरी चावल लिए हैं तो मैं चार कटोरी पानी मिला रही हूँ और साथ में डाला है नमक। और जैसे ही पानी में उबाल आएगा, हम इसके अंदर जो चावल है वो मिला लेंगे। तो चावल को मैंने लगभग एक घंटा भिगो दिया था तो भीग के तैयार हो गए हैं। ये बासमती चावल है। तो अब हम इसके अंदर अच्छे से मिक्स कर लेंगे और ढक्कन लगा के चावल को पकने देंगे। तो जब तक चावल में उबाल नहीं आता है आँच हमें तेज़ रखनी है और जब अच्छा सा उबाल आ जाए, उसके बाद में हमें इसकी आँच जो है वो कम कर लेनी है और उसको फिर धीरे कम आंच पे पकने देना है। तो मैं कुकर में चावल नहीं बनाती हूँ, हमेशा खुले ही पकाती हूँ इस तरह से बर्तन में और ये चावल बहुत अच्छे खुले खुले बनते हैं। तो हमारी सब सामग्री तैयार हो गई है। अब हम लगाते हैं थाली। तो यहाँ हमने रखे हैं चावल और साथ में हम रखेंगे कढ़ी।
साथ में हम रखेंगे लचका दाल और उसके साथ में हम रखेंगे सब्ज़ी जो हमने बनाई है और इसके साथ में ही मैं रख रही हूँ यहाँ पे रोटी और थोड़ा सा घर का बना हुआ अचार। तो इस तरह से हमारी थाली तैयार हो गई है। थोड़ा सा हमने शुद्ध घी ऊपर मिला लिया है। तो ये रेसिपी आपको कैसी लगी बताइएगा। और ये बहुत ही गुजरात में तो पसंद की जाती है और बहुत अच्छी लगती है। इसको खाने का तरीका ये है कि चावल के ऊपर आप लचका दाल डालें, साथ में आप ऊपर मिलाएँ कढ़ी और उसके बाद में आप इसे अच्छे से मिक्स कर लीजिए और उसके बाद में आप इसका आनंद लीजिए। तो ये सिंपल सरल रेसिपी है और ट्रेडिशनल रेसिपी है, तो आप ज़रूर इसे बना के देखिएगा। ऐसी ही रेसिपी के साथ में फिर मिलती हूँ। Bye bye.